एक बार मुझे कंफर्म करूगे क्या कि अपना सब प्रॉपर रहे कि अपन फटा फट से जाता ताइम लूंगा नहीं छोटा आपका फाइटा मिनिट्स लूंगा और फटा फटा फट से डिसक्रशन करके आपन अगले पेपर की तरफ बढ़ते मुझे पता है अपने को अपन चलो ठीक है सब लोग आ चुके अभी मेरे पास येस ठीक है तो फटा फट से आपन डिसक्रशन शुरू करें कि एक बर मुझे सिफ चैट बॉक्स में आप येस नो कर दोगे कि सब कुछ प्रॉपर हैगा जल्दी से बता दोगे येस everything is proper चलो बहुत ही शांदार तो फटा फट से आपन पेपर का डिसक्रशन शुरू करते ठीक है मैं जादा डिसक्रशन नहीं करूंगा मैंने अफकोस पेपर डीटेल में सौल नहीं किया मैं उपपर-उपर से देखा है बढ़ जितना मैंने देखा है मैं अपने मेरे को इसी तो नहीं लगा ठीक है सर ट्रिकी येस ट्रिकी बड़ बिट ऑन टुफर साइड आई विल इट वजट टुफ पेपर है अब सर पेपर टुफ था शेट ऐसो तो हम सीए कैसे बनेंगे सर आइस चाते ही नहीं हम सीए बने इसलिए सर पेपर पूसता है है और सर ल प्रिवीव चालू करूँ उसके पहले मैं आपसे दो मिनट करना चाहूंगा प्लीज मेरी बात ज्यांसा सुनना ठीक है क्योंकि ये बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट आपके लिए क्योंकि आप पेपर रिवीव सुनोंगे ना आप जिस माइंट से सुनोंगे ना वह बहु एक इसमें mental test कर रहा है, mental test किस sense में कर अब ये बात समझने का ट्राइक करना, suppose आप एक race में भाग रहे हो, ठीक है, अब हुआ क्या है वो race है ना five rounds की है, it is a four or five rounds, अब कभी-कभी क्या होता है, आप थकते हो fourth round में, third round में, कभी-कभी race को और टभ बनाने के लिए, suppose रिस में तो हुआ क्या, अभी रेस में जो सौ लोग भाग रहते हैं, आज लोग पत्थर को देखकर डर गए, हो हो पत्थर है भाई, आज लोग उसके उपर चड़की गिर गए, ठीक है, अब आगे पास कौन हुएगा, I'll tell you, it is not about this paper, और any paper, it is about completing the race, क्योंकि काफी लोग आज ही पहले लोग भार हो गए, तो रेस में साइद है न, सौ में से सी 20-30 लोग बचेंगे, 30-40 लोग बचेंगे, मैं बूलो, अब यह रेस में competition काम हो जाएग आपके लिए, तो इस case में, race जीतना important नहीं है, race complete करना important है, विको जब आप automatically complete करोगे न, you will become a contender of winning it, but if you leave it now, अगर अपने आपको खुदी बोलोगे कि भाई मेरा काम खराव हो गया, मेरा ऐसा हो गया, मेरे जिन्दगी में वैसा हो गया, तो कैसे काम चलेगा, तुम समझ रहे हो, तो हर पेपर आपके इच्छा नुसर नहीं आएगा, कुछ पेपर होंगे, लेंदी, कुछ पेपर में होगा ठीकिनेस, ठीके, तो अब सबसे पहले मैं आगे डिसकर्स कर, उसके प्रेंट लो मेरे साथ, कि सर, जो हुआ सो हुआ, हम आगे अपनी बाकी पेपर में पूरी मेहनत करेंगे, हमारे हाथ में क्या है, करम करना, मेहनत करना, पेपर कैसा पुझेगा हो आपके हाथ में नहीं ह और जब tough था, तो पूरे इंडिया के लिए tough था ना, आप के लिए tough था क्या अगया, नहीं न, मेरे साथ भी ऐसा हुआ था, मैंने पते क्या, मैंने पते क्या हरकत की थी, मेरे time है na, Svm मुझे लगा, मेरा tough गया, मुझे लगा, मेरा Svm खराब गया थोड़ा सा, ठीके, तो म नहीं होगा तो sir, कोई बात नहीं बाबा, तुम जिसका tension ले रहा हो, मैं बता रहो, आदे से जादा लोग इसमें पास हो जाएंगे, लेकिन तुम इस चक्कर में, जो Svm में compromise करोगे न, वहां तुम जाओगे फिर, और तुमको जब यह paper difficult आया है, तो हमको कहिना के compensate करना ह इसका करके, मेरा खराब चला गया तो मेरा खराब चला गया तो मैं जब आया ना भार, मिरको लेगा मैं तो गया, honestly बोलता, देखो आज बिग ब्रदर बात करता हूँ आपसे, मुझे लेगा मैं तो fail हो गया, बट जब मैं भार आया मैं एक चीज सोची, कोई बात नहीं, DT करूँगा, और लकीली जो मेरा खराब गया तो मुझे 40 आ गया, और IDT में एक्जम्शन भी आ गया, और DT में मुझे 50 में आये, तुम समझ रहा हो, मैं तुम को यही कह रहा हूँ, तुम जिसका आज टेंशन लेके अपना पूरा नेगेटिविटी लेकर आ रहा हो ना मुझे ऐसा लगता है, आप गिर पढ़के 40-45-50 तक पहुँच जाओगे, अगर एकदम ही खराब गया है तो, अगर decent गया है तो, we don't know, आपको अच्छे मांग्स भी आ जाएंगे, क्योंकि correction उससे आप से होएगा, तो आपको चिंता करने के जरुवतनी है, FR हो गया, अब चाहिए, आपकी तसली के लिए में फटा फट से 5 मिनिट में, 5 मिनिट में आपके लिए ना फटा फट से बताता तो, कौन सा question कहाया, और मुझे कैसा लगा, वो question क्या है, बट बाकी आपको बिल्कुल चिंता करने के जरुवतनी है, मैं आपको कह रहा हूँ ना, ये CA का जो पर एक्जामपल, पहला question, कंपल सरी होता है, उसने ना नए adjustment पूछ लिए, नए adjustment मतलब क्या है, ये adjustment आपको moderate question में नहीं मिलेंगे, बट पूछ लिए, अब क्या करें, हम तो गए, अरे गए नहीं बबा, ऐसे question में 20 में से आप अगर attempt करोगे, लाश में attempt करोगे, कहीं भी attempt तो अपने को थोड़ा बहुत लगए, उसमें मिल जाएंगे stepwise marking, 0 नहीं मिलेगा आपको कहीं भी, अगर आपने attempt किया है तो, ठीके, अब फशाप फट देख लो, पहला question क्या था, 101 के ओपर था, CFS के ओपर, लेकिन new adjustment पूछ लिए, अब of course मैंने इसको बटके solve नहीं किया आपने exam के बाद बैटके शांती दोनों करेंगे, अभी उस पर time waste मत करना, कि तेरे को answer क्या है, मिरे को answer क्या है, छोड़ दो, but yes, I can see some new adjustment, 20 mark का question है, time consume करेगा, नए adjustment है, तो क्या करने का था, आपका tally हुआ नहीं हुआ फरक नहीं पड़ता, कुस तो कोशिश किया रहेगा step 1, step 2, step 3, थोड़ा बहुत, balance sheet बना का रहेंगे, उतना भी का, ठीक है, कोई बात नहीं, but सब के लिए difficult है, मुझे ऐसा लगता है, मेरा review है कि tricky question था है, ठीक है, उसके बाद second CSR, 8 mark का question है, मुझे लग भी राता कि CSR आएगा, अकरी बार CSR पूछेंगे, तो पूछे 8 mark का, ठीक है, आपको आता रहेगा, आप नहीं किया तो very good, ठीक है, उसके बाद, जो 1B था, 115 क्यों पता, principle versus agent, तो 115 का जो question है, again conceptual based, theory नहीं बोलनेगा, conceptual based, तो आपने अगर थोड़ा बहुत relevant concept लिखा रहेगा, तो मैं यह नहीं बोलता है, फुल मे लेगा, 2-3-4 mark तो आपन यहा लगा, मतलब basically concept तो वही था, यह basically कुन से concept क्यों पड़ता, in substance fixed lease payment, जादा मेरको देख रहा है, in substance fixed lease, मतलब अगर वह आपको बोलते है, quantity के बेस पर rent रखेंगे, तो जितना minimum quantity उतना तो आपको rent भरना ही है, तो उतना आपको consider करके चलना पड़ता है, वैसा कुछ था, अब अगर आपने किया रहेगा, तो very good, ठीक है, उसके बाद अगर आप देखोगे, तो C वाला, 21 का था, 4 mark, मुझे लगा, थोड़ा सा लेंदी हो सकता है, 4 mark के लिए, 6-8 mark का था, अच्छा होता है, बढ़ ठीक है, वैसा कुछन थोड़ा-थोड़ा, वो पूछे गई, difficult, बढ आपके किताब में भी a question, number change किया, लेकिन वेटे 4 mark का था, anyways, उसके बाद अगर आप देखोगे, तो 4 A में आपको एना, financial instrument पूछा है, एना, C F I with transaction cost, I haven't solved it, बट एना, कुछ लोग मुझे कह रहे थे, अच्छा, lag हो गया था, एक सेकेंड अभी ठीक हो जाएगा, sorry, lag वारे इसमें काफी बच्चों की, मैंने solve नहीं किया, of course, to be honest, but मुझे ना, काफी बच्चों की ये complain आई थी, कि क्या बोलते सर, हमारे ना, tally नहीं करा था, LAT, last में जाकर, शायद वो rounding off का फरक हो सकता है, I'm not sure about it, but yes, अगर आपने attempt किया रहेगा, तो very good, 14 mark में सा आपको जो भी ये question, उसके बाद, ये 102 के उपर question दा, share-based payment, इसमें थोड़ा Google काफ है, का आपको number of employees नहीं दिये, मेरे काल जहां तक मैं देख पार हो, आपको reverse calculation mark के, निकालना पड़ेगा number of employees, है न, तो वहां थोड़ा tricky ने सो गया, but देखो, मैं जहां भी कह रहा हूँ, आप जो सभी question नहीं, आपको है, हर question measure full ना मिले, बट जो आपने attempt किया, आट में से चार मार्क, पाच मार्क, पाच मार्क, पाच मार्क, फिर जो easy question दा, जैसे 105 का, मुझे लगा कि manageable रहेगा आपके लिए, तो इसमें full marks, वैसे करके निकालना होता है, ऐसे paper में marks, तो ये सीख है आपके लि मैंने marathon में भी कहा था, मत छोड़ना है, मैंने कहा था, format वाला शायद नहीं है, लेकिन वो आपको पूछ लागा, conditions वाला शायद, बरस में थोड़ा, आपको sales वगरा, डिरेक्ली नहीं दिया होता है, sales का अलग-अलग figure देखे दिया हुए आपको, तो इस case में निकालना था आपको आना था, उसके अंदर, ठीक है, उसके बाद आपको 101 का theory question पूछा है, ठीक है कि transition वगरा करोगे तो इस पर impact क्या रहेगा, business combination का retrospect कैसे लेते हो, तो अगर concept पड़ा हुआ रहेगा इसका तो ज्यान देखना ने का था, इसके अंदर, इन्वेज, उसके बाद एक 101 का question जिदर वो default मार देता आगे जाकर, 5, 6, 7, 3, year में नहीं बोलता है, तो आपको LAT बना के निकालना था कि मेरे 10th year के end पे value क्या रहेगी, है ना, उसके लावा जो bank को आप additional amount दोगे, उसका effect वगरा पूछा था, या कितना amount extra दो गया, उसके अलावा, ये 16 का पूछा था, overhauling वाला concept का, major inspection or overhaul, जहां आप day 1 की value में, assume करते हो कि day 1 की value में, inspection का खर्चा चुपावा होगा, उसके बाद आपको बुछा था, index 8 के ओपर 4 adjustment दे दियो, और बोल दिया, बताओ, accounting policy का change है, accounting estimate का change है, तो अगर जहां तक मैं question देख पा रहा हो, तो आपको लगेगा सर्फ काफ सुनना, जबी पेपर difficult दिखे न, एक ही target रहना चाहिए, जितना हो सके, attempt every question, मैं यह नहीं कहा रहा हो, पूरा question राइट करके आओ, attempt every question मतलब मेरा attempt आपका कोशिच होना चाहिए 100 मका करू, आप उलो कि सर आता ही नहीं, क्या attempt करू, अरे कुछ तो attempt करने का, जो भी आपको basic basic पूछे, depreciation पूछा है, carrying amount पूछा है, जितना निकाल पाओ को इतना कोशिच करना चाहिए, हाँ, मैं जानता हो, lengthy paper होगा, तो चलो आपने इस paper में 90 का, 85 का, 95 का, जो भी attempt किया रहेगा, देखो, मेरा का मैं आपको बोलना क्या, पूरा attempt करो, अगर मैं घर से आपको बोलके कि यो target should be this much, तो आप उससे कमी attempt करोगे, मैं आपको घर से बोलके बेजूँगा, कि 100 माक का attempt करो, तो at least आप मेरे चक्कर में भगा भगा के 90 तक पहुचोगे, 80 तक पहुचोगे, कही तो पहुचोगे, तुम समझ रहे हो क्या, तो यह आपका target होना चाहिए, तो जब difficult paper कि मैं attempt करूँ, मैं गोता तो इसका reason किया है, इसका reason सिंपल सा यह है, कि जब आप attempt करते हो, और correction थोड़ी easy करनी है, तो examiner को आपको marks देने के लिए कुछ question दिखने चेना उसको, सबोज आपने paper या आदा छोड़ दिया, तो काम खरा हो जाता है, क्यूँ, फिर examiner को आपको मेरे difficult, बोलना असान है, बट मैं बोल सकता हूँ, क्यूंकि मैंने भी चीज़ डील की है, मेरे attempt में, और मेरे attempt में मैंने देखा है, जो भी जो paper difficult है, तो इसमें पैनिक करके अगले paper नहीं देने गए, या अगले paper की पढ़ाई खराब की, वो literally अगले paper में fail हुए थे, जो paper क we have to score in SFM, हमारे हाथ में बड़ा लक्ष है, जैसे मैंने क्या वाता है, रेस का example, चार राउंड की रेस आपके लिए, पहले राउंड में बड़ा पत्थर रख दिया, जो गिर गए उठके भागो, आपके लिए अभी सिफ एकी टार्गेट है race complete करना, क्यूंकि इस पत्थर कमाएगा थोड़ा, तुम समझ रहे हो, तो SFM audit law you have for group 1, बाकी group 2 के अंदर भी चार सब्चेट है अगर बोद ग्रूप वाले हो तो, we have a task in hand, बराबर, FR के लिए रोना है ना आपको, आपन मिलते, exam के बाद आते है, शानती से आदा घंटा यूट्यूब पे बढ़के व्या सकूँ, ठीक है, मैं आपको थोड़ा सा comfort जोन दे सकूँ, बस अभी एक मेले काम करना, अगर आपको ज्यादा anxiety होती है, पेपर भाड के डश भी में डाल देना, सौर ऐसे कैसे भाड दे रहे, भाड दो, प्लीज, और मेरे को एक promise करो, अब 20 मिनिट बाद, या जो भी आपक and just go for SFM, क्या मुझे promise करते हो, पटाफट से मुझे लिखोना, सब लोग promise करते है, सर, मुझे पटाफट से promise करके लिखोना, यार, प्लीज, मेरे लिए race complete कर लो, आपको सिर्फ race complete करनी है, that's it, nothing else is to be done, just complete the race, race complete करोगे, तो काम बन जाएगा, मैं कहे रहा हो, मेरी बात मान ल और बस यहां तक मेरा support आपको रहेगा, ठीक है, बाकी paper के लिए छोटे-छोटे last native जालता रहोंगा, but please remember, it is not a race of just hard work, और paper कैसा गया, it is a race of your mental toughness also, be mentally strong, game सिफ paper लिख कराने की नहीं होती है, paper लिख कराने के बाद अगला paper कैसे देंगे, उसकी भी होती है, ठीक है, तो इसी कर टार्गेट रखे चलना, कि आज रात तक मेरा यह टार्गेट है, कल चुबे उटके मैं SM के शायरी करूँगा, उसके बाद बाकी chapters करूँगा, टार्गेट लेकर चलना, आज का टार्गेट करना अच्छा फील होगा, और आज के बादे प्रंड ले लो, FR खराब गया, आ अपना करम हात में पड़ाई करना, पड़ाई करेंगे, जो होगा देखा जाएगा, ठीक है, तो thank you so much everyone, wish you all the best for exams, I know you have been tough, थोड़ा सा और toughness maintain करनी है, अपने को बाकी exams तर, कोई भी quit नहीं करेगा, मैं पहले बता रहा हूँ, ठीक है, मुझे कोई message नहीं चीए, मुझे किस Yes, perfect, thank you for promising me, शुक्रिया, SFM में आतंग मचाएंगे, ठीक है, so thank you so much, take care everyone, wish you all the best, may God give you a lot of strength, which you require at this point of time, पटाफट से जाओ, SM की पड़ाई शुरू कर दो, ठीक है, शुक्रिया everyone, thank you so much, bye everyone, take care, see you all, bye-bye, और अभी paper discussion कूच नहीं करना है, paper फाड़ो डाल दो, अब जितना एक मिनट जो स्पेंड किया वो वेस्ट है, it is a waste of time, each and every second you spend from now onwards on FR, it is waste, अब देख लो, आप जो वेस्ट करोगे, SFM में पंपेंट होएगा, ठीक है, चलो, जा, bye-bye everyone, take care, see you all, bye-bye, take care, best of luck for all the papers,